Hello friends, NANDANI COOKING Channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए हम फ्रेंड्स bachehuyechawal को fry करने वाले हैं। तो हमने कुछ इस तरह से इंग्रेडिएंट्स कट किए हुए, गाजर हमने ग्रेटर से घिस लिया हुआ है, बीन्स को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया हुआ है और simala mirch को भी कट कर लिया है। उसके बाद हम टमाटर को कट किए हैं और medium size के प्याज है और मिर्ची को लंबे टुकड़ों में कट किया हुआ है। थोड़ी सी हमने धनिया की पत्ती ली हुई है और राई और जीरा फ़ोरन के लिए लिया हुआ है फ्रेंड्स। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरे पास बची हुई चावल है तो इसे ही हम fry करने वाले हैं। तो चलिए तेल गरम हो चुका है, इसे पूरे कढ़ाई में फैला लेते हैं। फैलाने से क्या होता है कि हमारी सब्जी हो या चावल है, कोई भी चीज़ चिपकती नहीं है। तो वेट कर लेते हैं, हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम फ़ौरन में राई और जीरा डाल देते हैं। जब ये चटकने लग जाए तो इसमें हम मिर्ची को डाल देंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स थोड़ा ही मिर्ची को fry करना है, ज़्यादा नहीं करना है। उसके बाद हम डाल देते हैं प्याज को। और तो चलिए हम प्याज को डाल देते हैं। और फ्रेंड्स तो साथ ही <clears throat> हम सारी सब्जियों को भी डाल देंगे ताकि अच्छे से पक जाएंगी सारी सब्जियां। तो चलिए थोड़ी देर हम बीन्स को डाल के fry कर लेते हैं, उसके बाद हम डालेंगे। तो चलिए हम डाल देते हैं गाजर को, simala mirch को और टमाटर भी डाल देते हैं साथ में। इसे थोड़ा सा चला लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे namak swadanusar। तो चलिए स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। और फ्रेंड्स इसे हम ढककर पाँच, दो से तीन मिनट तक पकाएंगे लो फ्लेम पे, ताकि सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट और नरम हो जाए। तो देखिए आप कुछ इस तरह तक पक गया है सब्जी। अब इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं और इसे मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार <coughs> ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही यमी लगती है फ्रेंड्स। एक बार जब ट्राई करके खा लेंगे तो इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए अब सब्जी भुना चुका है, अब इसमें हम चावल को डाल देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चावल को डाल के अच्छे से मिला लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स कितनी बढ़िया दिख रही है। तो इसे हम अच्छे से चला लेते हैं। थोड़ी देर तक हम इसे भी fry करेंगे चावल को, ताकि चावल और भी टेस्टी लगे। तो हम देख सकते हैं फ्रेंड्स, अब इसे हम थोड़ी सी हरी धनिया डाल देते हैं, धनिया की पत्ती, और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। धनिया पत्ती अगर आप चाहे तो डालें, ना चाहे तो नहीं भी डाल सकते, कोई ज़रूरी भी नहीं है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए हमारा चावल बनके तैयार हो गया है।